के जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट को मैं बहुत अच्छी खबर जो है, खुशखबरी आप लोगों को देना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में जो है शिक्षकों के दस हज़ार पदों पर जो है भर्ती के लिए आपका जो है विज्ञापन जारी हो चुका है। और माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने कई बार जो है बोला है कि छत्तीसगढ़ में जो है अब शिक्षक के दस हज़ार पदों के लिए जो है भर्ती प्रक्रिया जो है शुरू कर दिया गया है। उन्होंने ऑफिशियली बोला है कि भर्ती प्रक्रिया जो है शुरू हो गया है। तो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी भर्ती अपडेट है, बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है। और इससे भी बड़ी खुशखबरी की बात क्या है, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। शिक्षक के जो दस हज़ार वैकेंसीज आएगा, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पता है, लेकिन क्या आपको इस चीज़ के बारे में पता है वो क्या है? सी जी TET. सही सुन रहे हैं आप सभी लोग, दस हज़ार वैकेंसी जो आप लोगों के लिए शिक्षकों का आ रहा है, इसके साथ ही आपका जो है TET एग्ज़ाम्स का भी नोटिफिकेशन इसके साथ ही जारी होगा। TET एग्ज़ाम्स आपका पहले होगा, उसके बाद आपका शिक्षक भर्ती बाद में होगा। आप लोगों के लिए डबल खुशखबरी है। जो स्टूडेंट जिनका यदि TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई है, वो एग्ज़ाम्स की तैयारी करना शुरू कर सकते हैं, अपना प्रिपरेशन जो है स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर जो स्टूडेंट जिनका बीएड बस कंप्लीट है और TET एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई नहीं है, वो TET एग्ज़ाम्स की जो है प्रिपरेशन करना जो है शुरू कर दीजिए। क्योंकि यदि आप TET एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर लेते हैं, सी जी TET एग्ज़ाम्स को, तो आप जो है टीचर भर्ती परीक्षा के लिए एलिजिबल रहेंगे। फिर आप एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करके टीचर बन जाएंगे। तो आपको बताना चाहता हूँ कि दस हज़ार पदों पर जो भर्ती होना है आप लोगों का शिक्षक, उससे पहले ही आपका जो है TET TET एग्ज़ाम्स का जो है भर्ती होगा। इस बात को आप लोग समझ लीजिए। और आप लोग यह सोचेंगे कि शिक्षक भर्ती आ जाएगा, हमारा TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई है, और जो स्टूडेंट जिनका TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई नहीं है उन स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल भी होने वाला नहीं है। सबसे पहले TET एग्ज़ाम्स ही होगा, उसके बाद ही आपका जो है टीचर के दस हज़ार वैकेंसी जो आप लोगों के लिए है वो भर्ती होगा। तो यही आप लोगों के लिए बहुत बड़ी भर्ती बिग अपडेट है, बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है आप सभी स्टूडेंट के लिए। और इस वीडियो में आप लोगों को टीचर भर्ती से संबंध सभी जानकारी देना चाहता हूँ कि शिक्षकों के जो दस हज़ार वैकेंसीज हैं उसमें शिक्षक के हो गए, सहायक शिक्षक के, इनके पदों पर जो है भर्ती होना है। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इसके लिए आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री होना चाहिए, और साथ में आपका जो है बीएड जो है कंप्लीट होना चाहिए, और बीएड के साथ आपका रोजगार पंजीयन होना चाहिए, और आपका TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई होना चाहिए। चारों चीज़ें आपका जब है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, चाहे आपने सी जी TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई किया, चाहे आपने सी TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई किया, दोनों में से कोई एक एग्ज़ाम्स आपका जो है क्वालिफाई होना चाहिए, फिर आप इसमें आसानी से एलिजिबल हैं, आप आसानी से जो है आवेदन कर पाएंगे। वही हम बात करें आयु सीमा के, तो टीचर भर्ती परीक्षा के लिए आयु सीमा की बात करें तो मिनिमम एज लिमिट इक्कीस वर्ष होना चाहिए, मैक्सिमम एज लिमिट जो है चालीस वर्ष होना चाहिए। कैटेगरी वाइज छूट की बात करें तो यदि आप एससी और एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो आपको जो है आयु सीमा में पाँच वर्ष का छूट मिलेगा। ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को तीन वर्ष का छूट मिलता है।
वही सिलेक्शन प्रोसीजर चयन प्रक्रिया की बात करें किस तरह से होगा तो इसमें आपका डायरेक्ट सीधी भर्ती होगा, कहीं पर भी आपको इंटरव्यूज वगैरह जो है देखने को नहीं मिलेगा, आपका जो है डायरेक्ट सीधी भर्ती होगा। सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, तो शिक्षकों के जो भर्ती होगा उसमें सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो आपको मैं पूरा सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न बताता हूँ कि किस तरह से आपको जो है क्वेश्चन का आंसर सॉल्व करना, किस तरह से आपको जो है निगेटिव मार्किंग से जो है बचना है और कितने क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। कि जितने भी स्टूडेंट हैं आप सभी स्टूडेंट को मैं बहुत अच्छी खबर जो है खुशखबरी आप लोगों को देना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में जो है शिक्षकों के दस हज़ार पदों पर जो है भर्ती के लिए आपका जो है विज्ञापन जारी हो चुका है। और माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने कई बार जो है बोला है कि छत्तीसगढ़ में जो है अब शिक्षक के दस हज़ार पदों के लिए जो है भर्ती प्रक्रिया जो है शुरू कर दिया गया है। उन्होंने ऑफिशियली बोला है कि भर्ती प्रक्रिया जो है शुरू हो गया है। तो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी भर्ती अपडेट है, बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है। और इससे भी बड़ी खुशखबरी की बात क्या है मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। शिक्षक के जो दस हज़ार वैकेंसीज आएगा इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पता है, लेकिन क्या आपको इस चीज़ के बारे में पता है वो क्या है? CG TET। सही सुन रहे हैं आप सभी लोग, दस हज़ार वैकेंसी जो आप लोगों के लिए शिक्षकों का आ रहा है, इसके साथ ही आपका जो है TET एग्ज़ाम्स का भी नोटिफिकेशन इसके साथ ही जारी होगा। TET एग्ज़ाम्स आपका पहले होगा, उसके बाद आपका शिक्षक भर्ती बाद में होगा। आप लोगों के लिए डबल खुशखबरी है। जो स्टूडेंट जिनका यदि TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई है वो एग्ज़ाम्स की तैयारी करना शुरू कर सकते हैं, अपना प्रिपरेशन जो है स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर जो स्टूडेंट जिनका बीएड बस कंप्लीट है और TET एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई नहीं है, वो TET एग्ज़ाम्स की जो है प्रिपरेशन करना जो है शुरू कर दीजिए। क्योंकि यदि आप TET एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर लेते हैं, CG TET एग्ज़ाम्स को, तो आप जो है टीचर भर्ती परीक्षा के लिए एलिजिबल रहेंगे। फिर आप एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करके टीचर बन जाएंगे। तो आपको बताना चाहता हूँ कि दस हज़ार पदों पर जो भर्ती होना है आप लोगों का शिक्षक, उससे पहले ही आपका जो है TET TET एग्ज़ाम्स का जो है भर्ती होगा। इस बात को आप लोग समझ लीजिए। और आप लोग यह सोचेंगे कि शिक्षक भर्ती आ जाएगा, हमारा TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई है, और जो स्टूडेंट जिनका TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई नहीं है उन स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल भी होने वाला नहीं है। सबसे पहले TET एग्ज़ाम्स ही होगा, उसके बाद ही आपका जो है टीचर के दस हज़ार वैकेंसी जो आप लोगों के लिए है वो भर्ती होगा। तो यही आप लोगों के लिए बहुत बड़ी भर्ती बिग अपडेट है, बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है आप सभी स्टूडेंट के लिए। और इस वीडियो में आप लोगों को टीचर भर्ती से संबंध सभी जानकारी देना चाहता हूँ कि शिक्षकों के जो दस हज़ार वैकेंसीज हैं उसमें शिक्षक के हो गए, सहायक शिक्षक के, इनके पदों पर जो है भर्ती होना है। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इसके लिए आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री होना चाहिए और साथ में आपका जो है बीएड जो है कंप्लीट होना चाहिए और बीएड के साथ आपका रोजगार पंजीयन होना चाहिए और आपका TET एग्ज़ाम्स क्वालिफाई होना चाहिए। चारों चीज़ें आपका जब है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, चाहे आपने C G TET exams qualify किया हो, चाहे आपने सी टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाई किया हो, दोनों में से कोई एक एग्ज़ाम्स आपका जो है क्वालिफाई होना चाहिए, फिर आप इसमें आसानी से एलिजिबल हैं, आप आसानी से जो है आवेदन कर पाएंगे। वहीं हम बात करें आयु सीमा के, तो टीचर भर्ती परीक्षा के लिए आयु सीमा की बात करें तो मिनिमम एज लिमिट 21 वर्ष होना चाहिए, मैक्सिमम एज लिमिट जो है 40 वर्ष होना चाहिए। कैटेगरी वाइज छूट की बात करें तो यदि आप एससी और एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो आपको जो है आयु सीमा में 5 वर्ष का छूट मिलेगा। ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को 3 वर्ष का छूट मिलता है। वही सिलेक्शन प्रोसीजर चयन प्रक्रिया की बात करें किस तरह से होगा, तो इसमें आपका डायरेक्ट सीधी भर्ती होगा, कहीं पर भी आपको इंटरव्यूज वगैरह जो है देखने को नहीं मिलेगा, आपका जो है डायरेक्ट सीधी भर्ती होगा। सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, तो शिक्षकों के जो भर्ती होगा उसमें सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो आपको मैं पूरा सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न बताता हूँ कि किस तरह से आपको जो है क्वेश्चन का आंसर सॉल्व करना, किस तरह से आपको जो है निगेटिव मार्किंग से जो है बचना है और कितने क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। भर्ती परीक्षा के सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात करें तो आपके एग्ज़ाम्स में जो है कुल 150 प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। प्रत्येक प्रश्न जो है आपके एक अंक के होंगे, यानी कि 150 प्रश्नों के लिए 150 अंकों के क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे और इसके साथ ही इसमें निगेटिव मार्किंग भी होता है। वन बाई फोर आपका जो है निगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगा। यदि आपने 4 प्रश्न गलत किया तो आप इसके साथ ही आपका एक नंबर जो है कट जाएगा। तो कौन-कौन से सब्जेक्ट रहेगा, किस सब्जेक्ट से कितने अंकों के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से 30 अंकों के प्रश्न आएंगे, सामान्य हिंदी से 25 अंकों के प्रश्न, सामान्य अंग्रेजी से भी।